कर दो एक प्रेंट्स तो टुडे विलान अबाओट मीन एंड वेरियांस एक्जाम्पल गोल यहां पर एक्षचन है क्पाइड मीन वेरियांस यहां पर हमें एक्साइड और फाइं क्वेस्चन में दिया हुआ है वर यह किसके लिए एक गुरूप डेटा है ओके पहले मैं ने मीन फाइंड करने के लिए सिग्मा एफाइकस है फाइकस है उसका एडिशन सिग्मा एपाइकस है मिस इन दोना का मल्टिपिकेशन करते जाओ 6 इंटू 2 12 10 इंटू 4 40 40 इंटू 7 98 18 इंटू 12 216 सब का एडिशन ज्या होगा सिग्मा एपाइकस है 760 अब सेकन क्या फाइंट करना हमें variance variance का formula क्या है सिग्मा एपाइकसा है एकसा है औल स्क्वेर बोल ला है तो पहले मैंने ऐकसाहई स्क्वेर पाइंट कर लिया जो भी एकसाई दिया हम सबका स्क्वेर कर दो 6 का स्क्वेर 36, 10 का 114, 14 का 196, सारे यहां पर स्क्वेर होगी, फिर XI स्क्वेर को किस से मल्टिप्लाइ करना है, FI से, तो XI स्क्वेर को FI से मल्टिप्लाइ करो, तो यह आपको कोलम मिलेगी, FI XI स्क्वेर, उन सब का एडिशन मिन्स, सिग्मा FI XI स्क्वेर कितना है, 16176, ओके, चला यह हो गया, N हमें पता है, N मिन्स सिग्मा FI यहां पर, जब भी आमने ग्रूप डेटा दिया होा है, तो N मिन्स सिग्मा FI कितना है, 40 है, सिग्मा FI X है भाई, N हो तो आफिया है, 90 हो डायरक रख देंगे, तो सिग्मा FI X से स्क्वेर की वेल्यू क्या है, 16176 अपॉन 40 माइनस 19 स्क्वेर, यह हो जागा, 404.4 माइनस 361, आंसर कितना हो जागा, 43.4, ओके, बहुत ही सिम्पल जो भी आपने 19 में यहां तक तो किया है, सिप इसमें पॉर्मिला रिमेंबर करना, और कुछ नहीं है, रेडी, सिमिलारी नेक्स पेस्टन महीं है, लेकिन देखो यहां पे X से बहुत नंबर बड़े-बड़े, रेडी, सो हमने क्या किया है, यह सपोस कर लिया, यह जो प्र से नहीं है, सो दी या इकोल तो XI-1, इसको सपोस किया है, मैंने 98 को, सो 92-98 कितना होगा, 93-98 कितना होगा, मैनस 5, तो सार एडी इकोल तो XI-A मिलेंगे, अब फॉर्मिला गया है, सिग्मा FIDI by N, सो FIDI चाहिए, FIDI का मल्टिप्लाइ कर दो, देखो नंबर छोटे-छोटे होगे अगर एक साइड यह होता तो नंबर कितने बड़े होते हैं तो यहां पर नंबर बहुत कम होगे और आंसर भी कितना हुआ सिग्मा फई एक साइड इसका आंसर है वह अंड्रेड आ जाएगा अब वेरियांस के फर्मिला में क्या चैंज होगा अमने नौट यहां पर किया होगा ता जगर कोई भी डेटा दिये होगा उसमें आप कुछ प्लस या माइनस करते हो तो यहां पर पी कुछ चैंज नहीं करन है शिप जहां पर एक साइड लिखते है वहां पर दिया लिख देना है यहां पर प्लस ओपर माइनस एक यह उसमें कोई चैंज नहीं होगा तो आपको यहां पर सी स्क्वेर से मल्टिप्लाइ करना पड़ता हो तो यहां पर क्या कर देना है पूरा ब्रेकएड इंटु सी स् यहां पर कंगहां थे स्क्वेर स्टी उसमें इतना है। स्टिएट ऑई नहीं करना है यह पर एस बाद वह रख सकते हो लेकिन पुरा एक स्बार नहीं रखना है so 44 divided by 2 का all square so 728 by 22 कितना होगा 33.09 minus 2 square 4 हो जागा ready so final answer 29.09 so बहुत important question है mean and variance find करने के so one by one note down करो और अपने आप practice करना हो सके तो ready यह दो column लिखा उपी लिए आपको self practice करो so note down okay next question find mean variance and standard deviation ready यह पर तीन बोला है mean variance and standard deviation so again यह एक साइ एक साइ एक साइ नंबर कितने है बहुत ज्यादा है 60, 61, 62 so multiplication भी ज्यादा होगा direct question किया तो so हमने क्या किया आगाई A ले लिए A क्या लिए हमने 64 okay so A 64 लेने पर DI क्या आए XI-A 60-64 minus 4 61-64 minus 3 यह साहर यहाँ पर value रखदो क्या मिल गएगा DI minus 4, minus 3, minus 2, minus 2, minus 3, minus 4 okay यह हो गया DI so अभी FIDI FIDI क्या होगा FI into DI FIDI, minus 8, minus 3, minus 24, minus 29, 0, 12, 20, 4, 3, 12, 5, 4, 20 so addition इसका क्या होगे तो 0 आएगा ready sigma FIDI कितना हो गया 0 so XI क्या होगा A plus sigma FIDI upon sigma FI A आपने लिया हुआ 64 sigma FIDI 0 upon sigma FI कितना है 100 so answer हो जाएगा 64 तो हमारा mean हो गया 64 अब variance की लिए variance का पूर्मिला क्या है sigma FIDI square देखो XI square वाला पूर्मिला है लेकिन जब भी हम DI लेंगे minus EIA plus क्रेंगे so XI की जड़ा पे DI FIDI square upon N minus sigma FIDI by N all square so DI square चाहिए so DI square पॉर्स्ट हमने पाइंड कर लिया उसको FI से मल्टिप्लाइ करो 6 तूजा sorry 16 तूजा 32 9 बन जा 9 4 इन्टू 12 48 यह सारे FIDI square मिल जाएगे ओके और उन सबका addition sigma FIDI square कितना मिल रहा है 286 उसको यहापे रख दो upon N कितना है 100 minus sigma FIDI 0 है सो पूरा यह 0 हो जाएगा ready 286 upon 100 means answer 2.86 variance अभी हमने पाइंड करना है standard deviation बहुत ही simple है under root variance standard deviation का formula क्या था under root में variance variance कितना मिला 2.86 standard deviation कितना होगा 1.69 ओके तो यह हमारा question हो गया next हमारा चोटा सा एक formula हरा है coefficient of variance बहुत ही important है क्यों important है देखो अगर मुझे थीन या चार मार का question आपको paper में लेना है तो मैं क्या करूंगा CV का question देना coefficient of variance formula देखो sigma upon x bar into 100 sigma means standard deviation ready sigma square variance उसका under root mean sigma standard deviation तो देखो standard deviation find करना है variance find करना पड़ेगा ready so यह दोने दो find करने यह आपको और upon x bar so यह भी find करना है so यह पूरा sum इस छोटे से वर्ड में आगे coefficient of variance ready row sorry sigma upon x bar into 100 यह उसका formula है तो यह आपको remember करना है और यह आपको not down करना है okay okay friends example of CV ready हमने जो भी देखा coefficient of variance जिसका formula देखा यहां पर हमें question में इतना दिया हुआ है एक class दिया है यह frequency a group ग्रूप A और यह frequency group B खी है इसमें बोला है किसमें हमारा CV ज्यादा है ready so हमें find करना है CV find करना है so sigma upon x bar sigma चाहिए x bar चाहिए x bar means mean and sigma is क्या होगा standard deviation okay so x bar के लिए हमने पहले तो class दिया हुआ class के उपर से हमने x by x i find कर लिए ready उसकी mid value 50, 25, 35, 45, 55, 65, 75 लेकिन इसकी value बहुत ज्यादा है मिस इसका square करेंगे multiply करेंगे तो बहुत top होगा तो आमने di लिए हो di क्या लिए x i minus a by c x i a क्या है 45 ready x i minus a 15 minus 45 minus 30 by c c means length कितनी लिए 10 ready minus 30 divided by 10 कितना होगा minus 3 similarly minus 2 minus 1 0 1 2 3 तो यह क्या होगा di अब हमें चाहिए fi di क्योंकि इसका formula क्या होग x bar का a plus sigma fi di by n into c ok so f i di c f i di f i di f i di की पूरी column बनाली multiply करके f i into di f i into di so यह जो सब है उसका addition किया होगा sigma fi di वह रहा minus 6 so यहांपे put कर देते 45 लिया होगा sigma fi di minus 6 है upon n कितना है 150 है sigma fi di ready into c 10 करना है कि से multiply करना है c square से multiply करना है अच्चे से remember करना है ok चलो तो यहांपे f i di square चाहिए इसलिए d i square di square निकाल लिया यहांपे so di square मिलने के बाद उसको f i से multiply करो f i into di square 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 तो पूरी column मिल जाएगी 150 यह minus sigma f i di कितना है minus 6 upon 150 all square इन सब का solution करोगे 227.84 under root में means answer कितना होगा 15.09 क्या standard deviation sigma so cv कितना होगा sigma upon x bar into 100 sigma 15.09 upon 44.6 into 100 answer around 33.83 okay यह किसके लिए यह ए ए ग्रूप के लिए ready okay similarly यह आपे यह जो frequency है वह किसके लिए b group के लिए so b group के लिए frequency दिए class यह है अगर class यह होने वाला है तो x i भी यह होने वाला है अगर x i यह है तो हमें जो a वर सी suppose किया है वह भी इसमें वहीं suppose करेंगे दिए भी यह होगा दिए यह है तो d i square भी वही होगा means कि यह जो four column है वह दोनों में common आएगी ready so change क्या होगा frequency हमें separate दिए b group की so f i d i change होगा जो हमें mean यहाब पाइन कर लाए उसके लिए requirement है so f i d i change होगा f i into d i कावे d i d i into f i d i into f i so यह पूरी column हमें मिलेगी f i d i की और उन सबका addition क्या होगा sigma f i d i क्या होगा minus 6 वह यहाब पूट कर दिया solution 44.6 तो देखो यहाब यहाब mean value हमें 44.6 next हमें क्या पाइन करना है standard deviation under root क्या आएगा variance variance में c square को multiply करना पड़ेगा 100 sigma f i d i formula ही है sigma f i d i square so d i square को f i से multiply करो f i d i square की पूरी column मिलेगी और इडिशन 366 so यहाब यह भी 366 लगा दिया है upon 155 minus minus 6 upon 150 क्योंकि sigma f i d i जो है वो minus 6 है upon 150 whole square इसका solution करोगे इसका solution होगा around 35 जडिए किसके लिए और ग्रूप b के लिए जडिए सो अपका cv मिल गया किसका ग्रूप a और ग्रूप b का ग्रूप a का 33.83 है ग्रूप b का 30 पा है किसका ज्यादा है ग्रूप b का सीवी ज्यादा है तो यह बहुत इंपोर्टनट है सीवी फाइन करना है ओके सो अच्छे से देख के आप नोट डाम करिए जितना हो सके उतना आप अच्छे से इसमें सेल्फ प्रेक्टिस करना है अच्छ यहां पर एक्सराइस 15.3 उसका क्रेस्टन नंबर 3 दिया हुआ है कि अनवासिस आप मंत्री वेजिस पाइट टू वरकार इन तू फर्म A & B बिलोंगेंस तु श्याम इंडस्ट्री इव दफिलर फॉलोइं रिजल्ट यह अमरा रिजल्ट है यह A & B नंबर अप एमप्लोई कितने है यहां पर 586 है यहां पर 648 है रिजल्ट में मंत्री वेजिस है 5253 इसमें भी 5253 है नेक्स्ट वेलियांस दिया हुआ है कितना 100 & 120 है रिजल्ट उसमें बोला गया है कि वीच फर्म A & B पेस लार्जर अमाउंट इस मंत्री वेजिस मींस लार्जर सेलेरी कोन देता है तो यहां पर देखा यह मीन है यह 1% का 5253 तो टोटल परसं कितने 586 जो यह फर्म A की टोटल सेलेरी कितनी होगी 586 into 5253 ready 586 into 5253 यह एस टोटल सेलेरी कितनी होगी 3078 258 यह A की टोटल सेलेरी है similarly यह भी मीन है 1% का है टोटल 648 का कितना होगा 3403 944 तो यहां पर कौन ज्यादा पे करता है वह important है तो यहां पर देखा बी जो है वह A से ज्यादा पे करता है B is more pay to A यह 1st question था 2nd question which firm A or B greater variability in industry individual wages means ज्यादा हमें अगर greater variability check करनी है तो हमें सीवी चाहिए जिसका सीवी ज्यादा उसमें variability ज्यादा है यहां पर सीवी किसका ज्यादा है तो सीवी पाइं करने के लिए माना formula के सिग्मा अपन एक्स बार इंटू 100 तो अगें सिग्मा क्या है सिग्मा मीं स्टांडर्ड डेविएशन यहां पर गालड़ अवह ऐसे सिग्मा स्कूर्ड सिग्मा कितना हो가는 इसका अंडेर्ड मीं सिग्मा होगा 10 अपन एक्स बार यहां पर फाइटू पाइटूपी हां है इंटू 100 अंसर आएग गा 0.19 ऑके इसमीलर्ली, बी के लिए किसमें ज्यादाइए किसमें ज्यायदा दी कुछ में है कि बी स्चांटाइबिलिटी कॉछ लिए ऊके know यहां पर पुला किया है तो सम है नुए यसका लेंध एक्स और वैट वाय विच इसेपरेट सेपरेट दिया हुआ है विच इस मोर वेरिंग इंग लेंद्ध और वेट वो में पायंट करना है तो वेरिंग किसी से पतर चलेगा चीवी से एड़ी तो यापी XI XI square Y YI YI square यह सब दिया हुआ है तो सीवी के लिए सिग्मा और X-bar चाहिए सो X-bar करने के लिए sigma xi upon n यह formula लगा दिया sigma xi कितना है 212 upon n कितना है 50 so 4.24 similarly y bar के से मिलेगा sigma y upon n sigma y न वो दिया हुआ 261 upon n 50 आंसर मिलेगा 5.22 similarly दोनों का sigma point x की लिए और y निए sigma x क्या होगा sigma xi square by n minus sigma xi upon n wall square sigma xi square दिया हुआ n दिया हुआ sigma xi सारी वेल्यू पूट करेंगे वेल्यू मिलेगी 0.88 okay similarly sigma y उसका भी फॉर्मिला यहां पर y आए आएगा ready यहां पर x i नहीं क्या आएगा y i so sigma y is y i square और sigma y यह सारी वेल्यू पूट कर दो इसका अंचर आएगा 1.37 और दूसरा दोनों का cv करेंगे cv of x क्या होगा sigma x upon x bar sigma x कितना विला में 0.88 upon x bar कितना है 4.24 into 100 so 20.75 answer एगा next cv of y sigma y upon y bar into 100 so sigma y क्या है 1.37 upon 5.22 into 100 answer i got 26.24 so which of the cv is more than other y और y क्या बोला यहां पर y means यहां पर दिया होगा weight so किस में वदर में variance होगा होगा किस में होगा y में होगा means हमारा weight में ज्यादा variance होगा लेंस में नहीं होगा किस में होगा variance में जितका cv ज्यादा उसका variance ज्यादा होगे so knock-down करिए question again question number 5 है 13.15.3 exercise का और दूसरा homework में आपको जो भी exercise है 15.1,2 और 3 उसमें जितने question remaining जो हमने नहीं calculate किये वह आपको complete करना है जैसे कि यहां पर 5th question ने इसके बिले 3rd किया और उसके बिले 1st किया तो 2nd and 4th question remaining तो वह आपको solve करना है यहां पर 3 exercise complete होती है 15.1, 15.2 and 15.3 okay so knock down